Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, Football के rules, measurements, cup and trophy अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है और इसी तरह के क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। दोस्तों, केवीएस की वैकेंसी आ गई है, आपने यूपीटीजीटी को फॉर्म भरा ही है एंड एलटी ग्रेड की वैकेंसी भी आने वाली है और बहुत सारी वैकेंसी आएंगी। तो दोस्तों, डेली बेसिस पे आप तैयारी करते रहिए। आप सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी कंपटीशन एग्जाम्स Physical Education की करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोस मैंने MCQs का प्रैक्टिस कराया है प्रीवियस ईयर का एंड चैप्टर वाइज MCQs का भी प्रैक्टिस कराया गया है। तो दोस्तों, बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल को आप विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि Football के मैदान के लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो Football के मैदान की लाइन की मोटाई पाँच इंच यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर होता है। जैसा कि दोस्तों Football ground की लाइन की मोटाई सबसे मोटा होता है, ये भी अगर क्वेश्चन पूछेगा सबसे मोटा लाइन किसका होता है तो Football का होता है। जैसा कि मैं पिछले वीडियो में इसका आंसर थोड़ा मिस्टेक कर दी थी, यानी कि पाँच इंच ही बोली थी, यानी सात इंच पर मैंने टिक लगा दिया था। तो यह इसकी लाइन की मोटाई होती है पाँच इंच यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर। जबकि दोस्तों हॉकी के ग्राउंड की लाइन की जो मोटाई होती है तीन इंच यानी कि साढ़े सात सेंटीमीटर होता है। उसके बाद सबसे कम होता है Badminton की चार सेंटीमीटर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Football के गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? Football के गोल पोस्ट की ऊंचाई आठ फीट होती है दोस्तों। कितना होता है? आठ फीट यानी कि दो दशमलव चार चार मीटर। अगर मीटर में पूछेगा तो दो दशमलव चार चार मीटर होगा, तो दोनों में आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Football के गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो आठ गज होता है यानी कि सात दशमलव तीन दो मीटर। नेक्स्ट है, Football के गोल पोस्ट का व्यास कितना होता है? तो पांच इंच यानी साढ़े बारह सेंटीमीटर होता है गोल पोस्ट का व्यास। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Football की गेंद का भार कितना है, होता है? तो Football की गेंद का भार होता है तीन सौ छियानवे से चार सौ चौवन ग्राम यानी कि चौदह से सोलह ओंस में पूछेगा तो ठीक है। नेक्स्ट है, Football की परिधि कितनी होती है? तो Football की परिधि अड़सठ से सत्तर सेंटीमीटर होता है यानी कि इंच में पूछेगा तो सत्ताईस से अट्ठाईस इंच हो जाएगा। नेक्स्ट है, Football की हवा का दबाव कितना होता है दोस्तों? तो जीरो पॉइंट छः छः से वन पॉइंट वन जीरो के जी प्रति centimetre square at atmospheric level पर होता है।
नेक्स्ट Football के मैदान में लगे झंडे की ऊंचाई कितनी होती है? तो हर एक कोने पे झंडा होता है जो पांच पांच फीट का होता है और दो झंडे जो है ऑप्शनल होते हैं, जिन्हें चाहे तो सेंटर लाइन पर से टच लाइन पर लगा सकते हैं या जो एक गज की दूरी पर सेंटर लाइन से लगाया जाएगा। और झंडे की कपड़े की लंबाई चौड़ाई होती है एक गुणे डेढ़ फुट। नेक्स्ट, सबसे अधिक बार फीफा कप किसने जीता? तो सबसे अधिक बार फीफा कप जीता है ब्राजील ने। किसने जीता है? ब्राजील ने, ठीक है। और दोस्तों जो फीफा वर्ल्ड कप है इसकी शुरुआत 13 जुलाई 1930 उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में हुआ था। और जो 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है वह दोहा कतर में हो रहा है, ठीक है। और 2018 में रसिया में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों 2010 का गोल्डन बॉल पुरस्कार किसने जीता था? तो डिएगो फोरलान उरुग्वे का जीता था, जबकि 2018 का गोल्डन बॉल पुरस्कार जीता था लुका मॉड्रिक ने, क्रोएशिया का। नेक्स्ट है 2010 का गोल्डन बूट पुरस्कार किसने जीता था? तो थॉमस मुलर जर्मनी का जीता था। एंड 2018 में गोल्डन बूट पुरस्कार जीता था हैरी केन ने। 2018 का गोल्डन बूट किसने जीता था? हैरी केन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फीफा कप ट्रॉफी का भार कितना होता है? इसका भार होता है छह दशमलव एक सात पाँच किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी की ऊंचाई कितनी होती है? तो इसकी ऊंचाई होती है छत्तीस दशमलव आठ सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 2014 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित किया जाएगा, किया जा, गया था? तो 2014 का जो फीफा वर्ल्ड कप है वो ब्राजील में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है 2010 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो 2010 का फीफा वर्ल्ड कप दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया था, ठीक है। और 2022 में कहाँ हो रहा है? 2022 में दोहा कतर में हो रहा है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। और 2010 का फीफा वर्ल्ड कप जीता किसने था दोस्तों? तो स्पेन ने जीता था। नेक्स्ट है Football वर्ल्ड कप प्रतियोगिता कब से आयोजित की गई थी? की गई तो दोस्तों इसकी शुरुआत फीफा वर्ल्ड कप की 1930 में हुआ था उरुग्वे में। नेक्स्ट है प्रथम Football वर्ल्ड कप किस देश में आयोजित किया हुआ? तो प्रथम Football वर्ल्ड कप उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में आयोजित किया गया, ठीक है। प्रथम Football वर्ल्ड कप किस देश ने जीता था? तो उस जीता था उरुग्वे ने, ठीक है। और भारत दूसरे फीफा वर्ल्ड कप में भाग लिया था 1934 में, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है फीफा का पूरा नाम क्या है? Federation international de football association. जैसा कि फीफा की स्थापना federation international de football association यानी कि अंतर्राष्ट्रीय फीफा football संघ, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय football संघ, इसकी स्थापना हुआ था 21 मई 1904 पेरिस फ्रांस में, और इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। प्रथम अध्यक्ष थे सिगुरिन फ्रांस के एंड वर्तमान अध्यक्ष गियानी इन्फेंटिनो स्विट्जरलैंड के हैं दोस्तों। और यह क्या करता है? यह विश्व के अंतर्राष्ट्रीय football मैचों का संचालन कराने वाली संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए I F F का पूरा नाम है। ए I F F का पूरा नाम है ऑल इंडिया football फेडरेशन यानी कि अखिल भारतीय football संघ। इसकी स्थापना 23 जून 1937 शिमला में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है, पश्चिम बंगाल में। वर्तमान अध्यक्ष प्रफुल्ल मनोहर पटेल जी हैं। And A I F F all India football federation क्या करता है? भारत में football खेल का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट है, फीफा कप किस खेल से संबंधित है? तो फीफा कप जैसा कि आप सबको पता है football से संबंधित है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय नेहरू गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? यह भी आपका football से। नेक्स्ट है, football खेल से कौन सा संबंधित है? ऑप्शन है Merdeka cup, Durand cup, Rovers cup, उपरोक्त सभी। तो ये उपरोक्त सभी आपके football से संबंधित शब्दावलियां हैं। नेक्स्ट है, I F A shield किस खेल से संबंधित है? तो football से है। नेक्स्ट है दोस्तों, football खेल से कौन सी ट्रॉफी संबंधित है? ऑप्शन है Pomis cup, Lal Bahadur Shastri trophy, Colombo cup, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी ट्रॉफी football खेल से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है sir Ashutosh Mukherjee trophy, Kalinga trophy, Euro cup, Padma trophy. तो यहाँ पे पद्मा ट्रॉफी जो है आपका football से संबंधित नहीं है। पद्मा ट्रॉफी football से संबंधित नहीं है और sir Ashutosh Mukherjee trophy, Kalinga cup, Euro cup ये आपके football से संबंधित है। तो इसमें पद्मा ट्रॉफी जो है महिला क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट दोस्तों सुमेलित करना है आपको। जैसा कि दोस्तों आपको football से रिलेटेड प्रमुख शब्दावलियां जैसे कि आपको पता हो गया, जैसे कि football से संबंधित प्रमुख शब्दावलियां हैं आपके Chocola gold trophy, FIFA cup, Merdeka cup, Rovers cup, Nehru cup, अंतर्राष्ट्रीय Nehru gold cup, Asia cup, IFA shield cup, Rajiv Gandhi gold cup, Lal Bahadur Shastri trophy, Durand cup, Kalinga cup, Caesars cup, Vittal trophy, Nagji trophy, Todd memorial trophy cup, Santosh trophy, doctor BC Roy trophy, Mir Iqbal Hussain trophy, Subroto cup, Begum Hazrat Mahal trophy, ये सब संबंधित है आपके शब्दावलियां football से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही सुमेलित करना है आपको। ऑप्शन है ए है sudden death, in step kick, direct kick, throw. तो यहाँ पे आपको मिलाना है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा आपका यहाँ पे होगा ए सडन डेथ का हो जाएगा, सडन डेथ का होगा ट्राई ब्रेक करने के लिए सडन डेथ दिया जा, जाता है। और आपका इन स्टेप किक बी का हो जाएगा आपका इन स्टेप किक, बी का हो जाएगा इन स्टेप किक एक कौशल है यानी एक स्किल है। And direct kick, direct kick आपका हो जाएगा नाइल पैनल फाउल करने के लिए दिया जाता है। एंड डी का फोर ही हो जाएगा आपका गेंद साइड ले, गेंद का साइड लेन से बाहर जाने पर थ्रो दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है Football में कुल कितने नियम होते हैं? तो कुल इसमें सत्रह नियम होते हैं। नेक्स्ट है Football खेल की समय अवधि कितनी होती है? तो इसकी समय होती है नब्बे मिनट का दोस्तों। कितना होता है? नब्बे मिनट का, यानी कि पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो हाफ होते हैं, पंद्रह मिनट का मध्यांतर होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है मैच के टाई हो जाने पर निर्णय किस आधार पर लिया जाता है? टाई होने पर पंद्रह पंद्रह मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है दो हाफ में, एंड पांच मिनट का आपका मध्यांतर दिया जाता है। नेक्स्ट है एक्स्ट्रा टाइम दिए जाने के पश्चात भी टाई बनी रहे तो निर्णय किस आधार पर दिया जाएगा? तो पांच पांच पेनाल्टी शूट दिया जाएगा। नेक्स्ट है पांच पांच पेनाल्टी शूट के पश्चात भी टाई बनी रहे तो निर्णय किस आधार पर दिया जाता है? तब सडन डेथ के आधार पर निर्णय लिया जाता है। नेक्स्ट है Football के मैच में कितने खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं दोस्तों? तो ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं। नेक्स्ट है Football के एक मैच में कितने खिलाड़ी बदले यानी सब्स्टिट्यूट किए जा सकते हैं? तो तीन खिलाड़ी। ठीक है दोस्तों, इस सब्स्टिट्यूट पर कुछ नियम वर्तमान में बदले हुए हैं Football में, जैसे कि तीन खिलाड़ी गोलकीपर सहित सब्स्टिट्यूट होते हैं, बट नए नियम के अनुसार तीन से बारह खिलाड़ी हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए किया कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस से बने रहिए मेरे चैनल पे। और इसी तरह जितने भी खेल हैं उन सब के मेजरमेंट्स, रूल्स एंड अंतर्राष्ट्रीय संगठन कप ट्रॉफी से रिलेटेड वीडियो आपका कंप्लीट होगा। और अभी तो तीन चार गेम ही हुए हैं और Athletics से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब मैं करा दी हूँ, सभी क्वेश्चंस को आप जाके देख लीजिएगा। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।